Hello everyone, welcome back to our channel KidslearningFun. आज हम डिस्कस करने वाले हैं class 1st Maths Worksheet. सो जैसा कि बच्चों आप सभी को पता है कि अभी Half Yearly Exam जो है वो स्टार्ट होने वाले हैं नेक्स्ट मंथ में। सो, उसकी प्रैक्टिस के लिए आप इस वर्कशीट को ज़रूर लास्ट तक वॉच कीजिएगा। इस वर्कशीट की हेल्प से आपको अपने एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस के बारे में नॉलेज हो जाएगी और आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। सो, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं एंड आपको मेरी वीडियोस जो है वो हेल्पफुल लग रही हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा and channel KidslearningFun को सब्सक्राइब। सो, चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सो, यहाँ पे हमने फर्स्ट क्वेश्चन लिया है write lesser than greater than और इक्वल टू। Class 1st में बच्चों को इस पैटर्न के बारे में बताया जाता है और प्रैक्टिस भी करवाई जाती है। सो, यहाँ पे हमें टू नंबर्स दिए गए हैं 24 एंड 26। सो 24 में से कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा नंबर छोटा है ये जानने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें देखना होगा tens की प्लेस के ऊपर कौन सा नंबर है। सो tens की प्लेस के ऊपर यहाँ पे दिया गया है 2 एंड यहाँ पे दिया गया है 3। It means 3 6 36 जो है वो हमारा ग्रेटर नंबर है। सो जो भी हमारा ग्रेटर नंबर होता है उसकी तरफ हमारा साइन इस तरीके से लगता है, यानी कि इसका जो माउथ है वो इस तरफ ओपन होगा। नेक्स्ट है हमारा 51 एंड 51। सो 51 और 51 बोथ नंबर जो है वो इक्वल है। सो उसके लिए हमारा साइन यूज होगा इक्वल टू का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 96 46। 96 अगेन हमें चेक करना है कि tens की प्लेस पे कौन सा नंबर है। सो यहाँ पे दिया गया है 9 एंड यहाँ पे दिया गया है बच्चों 4। तो 9 जो है वो हमारा बिगर नंबर है तो हमारा साइन आएगा इस तरफ। 39 62, 39 एंड 62 में हमारा बड़ा नंबर है 62, सो ग्रेटर का साइन आएगा इस तरफ। 93 93 बोथ नंबर जो है वो इक्वल है तो हमने इक्वल टू का साइन यहाँ पे लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 54 एंड 58। अगेन हमें देखना है tens की प्लेस पे दोनों नंबर जो है वो 5 एंड 5 है, यानी कि इक्वल नंबर है। तो अब हम चेक करेंगे वंस की प्लेस पे। सो वंस की प्लेस पे है 4 नंबर और यहाँ पे दिया गया है 8 नंबर और बिगर नंबर है हमारा 8। इट मीन्स 54 नंबर जो है वो स्मॉलर है एंड 58 नंबर हमारा बिगर है, तो इसको हम इस तरफ से लगाएंगे। 86 81, 86 हमारा ग्रेटर नंबर है। 75 75 both number are equal. 90 82, again हमें tens की प्लेस पे चेक करना है तो 9 नंबर हमारा बड़ा है तो ये साइन हमारा आएगा इस तरफ। 29 93, 93 हमारा बिगर नंबर है तो साइन आएगा हमारा यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने बच्चों प्रैक्टिस करी है lesser than greater than and equal to के सम्स की।
So next question we have write from smallest to the largest. यहाँ पे हमें कुछ नंबर्स दिए गए हैं, इनमें से हमें सबसे पहले लिखना है सबसे स्मॉलेस्ट नंबर एंड फिर हमें लिखते लिखते लार्जेस्ट नंबर लिखना है। It means ये है हमारा असेंडिंग ऑर्डर फॉर्म में नंबर्स दिए गए हैं। It means इन्हें हमें असेंडिंग ऑर्डर फॉर्म में लिखना है। सो, सबसे पहले हमारा स्मॉलेस्ट नंबर है सेवन, then आएगा इलेवन, उसके बाद हमारा नंबर है twenty six, then fifty six and last में हमारा नंबर दिया गया है एटी फोर। तो ये हमने लिखा है स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट नंबर की तरफ, यानी कि असेंडिंग ऑर्डर में। इनको भी चेक करने के लिए बच्चों काउंटिंग के लिए आपको अच्छे तरीके से प्रिपरेशंस करनी पड़ेगी। एंड साथ ही साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंगल नंबर है तो ये सबसे स्मॉलेस्ट नंबर हो गया। Then यहाँ पे टू डिजिट के नंबर आ गए हैं तो इलेवन है ये, तो ये भी उससे बड़ा नंबर है। Then twenty six, fifty six and eighty four. Next number हमें जो दिए गए हैं उसमें सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है फाइव, then दिया गया है इलेवन, then आएगा सिक्सटीन, then twenty nine and last में नंबर आएगा हमारा थर्टी फाइव। ऐसे ही ये भी कर लेते हैं। तो सबसे छोटा नंबर है हमारा nine, fifteen, forty nine, fifty four and eighty two. इसी प्रकार से आपको लास्ट क्वेश्चन को भी करना है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा write from largest to the smallest. इससे पहले हमने जो क्वेश्चन किया था वो किया था स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, यानी कि असेंडिंग ऑर्डर में। एंड ये जो क्वेश्चन हमें दिया गया है वो लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट फॉर्म में लिखना है, it means descending order में। सो डिसेंडिंग ऑर्डर में और लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट नंबर में आएगा कि सबसे पहले हमें लिखना है बच्चों सबसे लार्जेस्ट नंबर, यानी कि बिगेस्ट नंबर, जो बड़ा नंबर है। तो यहाँ पे बड़ा नंबर है हमारा नाइन्टी टू, then है सिक्सटी थ्री, उससे छोटा नंबर है ट्वेंटी टू एंड लास्ट में हमारा नंबर आएगा फाइव। ऐसे ही यहाँ पे दिया गया है one hundred, forty six, twenty six and nine. इसके अंदर हमें दिया गया है सबसे बिगेस्ट नंबर है हमारा एटी फोर, क्योंकि हमें टेंस की प्लेस पे चेक करना है। Then आ गया fifty four, forty nine and last में है थर्टी फोर। इसी प्रकार से ये क्वेश्चन भी हमें करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा see below and answer in true और फॉल्स, यानी कि हमें कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे दिए गए हैं, हमें उनको रीड करना है। अगर वो करेक्ट है तो हमें यहाँ पे ट्रू लिखना है, अगर वो रॉन्ग लिखा गया है तो उसको हमें फॉल्स लिखना है। तो यहाँ पे नंबर दिया गया है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर यानी कि टू जो है वो टेंस की प्लेस पे है एंड फोर जो है हमारा वंस की प्लेस पे है। It means ये क्वेश्चन जो है हमें दिया गया है ये सही है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ट्रू।
अब यहाँ पे four zero forty equals to F O R T Y forty, it means यहाँ पे स्पेलिंग को चेक करना है, नंबर नेम को चेक करना है, तो ये भी करेक्ट है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ट्रू। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है 76 ग्रेटर देन 29, ये भी करेक्ट है, तो यहाँ पे हमें लिखना है true. The number before 26 is 27, कह रहा है कि द नंबर बिफोर 26, 26 से बिफोर 27 आता है, is it correct? No, 26 से बिफोर नंबर आता है 25, तो यहाँ पे ये फॉल्स है यानी कि गलत है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे फॉल्स। नेक्स्ट नंबर हमें दिया गया है 49 प्लस 29, 49 एंड 29 में जो नंबर आएगा वो आना चाहिए 9 प्लस 9 18, 18 का 8 यहाँ पे लिखा गया है और 1 चला गया कैरी पे, 4 5 6 7, ये बिल्कुल करेक्ट है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ट्रू। 4 5 ज़ा 20, यहाँ पे लिखा है 25, इट मीन्स ये फॉल्स है, गलत है, क्योंकि 4 5 ज़ा 20 होता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा राइट the short form. तो यहाँ पे हमें क्या लिखना है, इनको शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। जैसे यहाँ पे दिया गया है 10 प्लस 10, सो 10 प्लस 10 क्या होता है बच्चों, 0 का 0 आ जाएगा एंड 1 प्लस 1 2, तो आंसर आ गया हमारा 20। 25 प्लस 9, 25 प्लस 9 कितना हो गया बच्चों, 25 में अगर हम 9 ऐड करेंगे तो कितना नंबर आएगा, तो हमें क्या करना है, पहले 9 में 5 को ऐड करना है। 9 में हम 5 को ऐड करेंगे तो कितना बनेगा, 10, 11, 12, 13, 14। 14 का यहाँ पे हम लिखेंगे 4 और 1 कैरी चला जाएगा, it means 3, 34। 20 plus 3 23, 41 plus 4 45, 50 plus 5 55। तो यहाँ पे हमने इनको शॉर्ट फॉर्म में लिखा है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा राइट the long form. तो इनको हमें लिखना है लॉन्ग फॉर्म में। यहाँ पे दिया गया है 21। सो 21 को हम कैसे लिखेंगे, 20 प्लस 1 12, 12 को हमें लिखना होगा 10 प्लस 2, 34, 34 के लिए लिखने के लिए हम लिखेंगे 30 प्लस 4, 46, 40 प्लस 6, 59। तो इसको हम लिखेंगे 50 plus 9 equals to 59। So next question है हमारा यहाँ पे जम्बल टेबल्स। Class 1st में बच्चों को एग्जाम्स में जम्बल टेबल्स करवाए जाते हैं। जो स्टार्टिंग के फर्स्ट 6 मंथ्स होते हैं उनमें 5 तक टेबल करवाए जाते हैं एंड then आगे जाकर के 10 तक करवाए जाते हैं। यहाँ पे हमें फर्स्ट जम्बल टेबल दिया गया है 2 6 यानी कि बीच बीच में से बच्चों को टेबल्स दिए जाते हैं। 2 6 12, 3 8 24, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। इस क्वेश्चन के लिए आपको बच्चों को अच्छे तरीके से प्रैक्टिस रिटर्न एंड ऑरल में दोनों में करवानी है। फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, टू नाइन ज़ा एटीन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन एंड फाइव टेन ज़ा फिफ्टी। सो बच्चों, आज मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है Class 1st की Maths Worksheet, जो आपके अभी आने वाले Half Yearly Exams के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाली है। सो, इसको आपको घर पे भी प्रैक्टिस करनी है। वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन पे जाकर के अगर आप ऑल पे क्लिक कर देते हैं सो चैनल के ऊपर जितनी भी न्यू वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.